प्रश्न खुश जोड़े अक्सर एक दूसरे से पूछते हैं। एक खुशहाल रोमांटिक रिश्ता बनाने के लिए बहुत सारे प्रयास, समझौते और बलिदान की जरूरत होती है। कई संघर्षों और कठिनाइयों के बाद दो लोग आखिरकार प्यार, आपसी सम्मान और संतुष्टि की भावना से भरे रिश्ते में बसने में सक्षम होते हैं। साथ ही चीजों को नियंत्रण में रखने के लिए समय समय पर रिश्ते का मूल्यांकन करना आवश्यक है। अगर आप चाहते हैं कि आपका रिश्ता बढ़े और खुश रहे तो यहाँ छह सवाल हैं जो आपको एक दूसरे से पूछने की जरूरत है। दो, तुम्हें मुझसे क्या चाहिए? हालाँकि हर एक व्यक्ति की जरूरतें होती हैं, लेकिन हर कोई खुद को व्यक्त करने में महान नहीं होता है। इसके अलावा कभी कभी आपका साथी उन्हें व्यक्त करता है, लेकिन आप विचलित होते हैं या वे जो कहते हैं उसे याद करते हैं। इसलिए सबसे खुश जोड़े अक्सर एक दूसरे से पूछते हैं कि उन्हें एक दूसरे से क्या चाहिए। तीन, आप रिश्ते के बारे में कैसा महसूस करते हैं? यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जो जोड़ों को एक दूसरे से बार बार पूछने की आवश्यकता है, क्योंकि कई बार रिलेशनशिप में मुद्दे तो होते हैं लेकिन उनके बारे में बात करने का समय कभी सही नहीं लगता। अपने साथी से यह सवाल पूछकर उसका समाधान किया जा सकता है। चार, आपको रिश्ते के बाहर क्या चाहिए? स्वस्थ जोड़े जानते हैं कि उनके रिश्ते से बाहर का जीवन उनकी व्यक्तिगत खुशी के लिए बेहतर है। दोस्तों या ऑफिस के साथियों जैसे अन्य लोगों द्वारा पूरी की जाने वाली कुछ जरूरतों की तलाश करना आप दोनों के लिए एक स्वस्थ आदत है। पाँच, अभी आपके लक्ष्य और सपने क्या हैं? लोग अपने पूरे जीवन में लगातार बढ़ते और बदलते रहते हैं। उस वृद्धि के साथ ही उनके सपने और लक्ष्य भी बदल जाते हैं। सबसे खुश जोड़े एक ही पृष्ठ पर रहते हैं और उन मील के पत्थर को प्राप्त करने में एक दूसरे का समर्थन करने में मदद करते हैं। छह, हम अपने यौन जीवन को कैसे बेहतर बना सकते हैं? अक्सर लोग अद्भुत यौन जीवन पर इतना जोर देते हैं कि अगर उनकी तुलना वे आदर्श से नहीं करते हैं तो उन्हें लगता है कि रिश्ता विफल हो रहा है। तो अपने साथी के साथ ऐसी बातचीत करना उचित है। सात, आज आप कैसा महसूस कर रहे हैं? रोजमर्रा का तनाव जोड़ों पर भारी पड़ सकता है, भले ही तनाव रिश्ते से उत्पन्न हो। एक दूसरे के साथ चेक इन करने से जोड़ों को न केवल जुड़ने में मदद मिलती है बल्कि काम या निजी जीवन में जो कुछ भी हो रहा है उसके बारे में पता चलता है।